नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, मेरा नाम है आदित्य और आप देख रहे हो Master Aditya चैनल। दोस्तों फिर से स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है Master Aditya इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर वीडियो पसंद आती है, आपके किसी काम आती है तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हर एक न्यू अपलोडेड वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे आप तक सबसे पहले। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। कई सारे स्टूडेंट ने मेरी पिछली वीडियो में जिसमें मैंने बताया था कि bhatkhande music Institute में कैसे एडमिशन ले सकते हैं, तो कई सारे स्टूडेंट एंड व्यूअर्स ने यह क्वेश्चन किया था, क्या सर छात्रावास मतलब कि हॉस्टल की फैसिलिटी भी bhatkhande music University प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों आज की यह वीडियो उसी के ऊपर है। अगर आप हॉस्टल लेना चाहते हैं bhatkhande music Institute में तो दोस्तों बिल्कुल bhatkhande music Institute आपको हॉस्टल फैसिलिटी भी प्रोवाइड करता है। तो आइए जान लेते हैं कि क्या कुछ आपकी फीस वगैरह रहने वाली है भातखंडे में अगर आप हॉस्टल लेते हैं जो कि भातखंडे प्रोवाइड करता है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूँगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कि अगर आप फीमेल हैं, मतलब गर्ल्स हॉस्टल अगर आप लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे 2500 मतलब कि 2500 रुपये प्रति माह, मतलब कि हर महीने आपको 2500 रुपये पे करना होगा। ये गर्ल्स के लिए है। और उसके साथ अगर आप मील भी लेना चाहते हैं, मतलब कि आप खाना और नाश्ता उसके साथ लेना चाहते हैं अपने हॉस्टल के साथ, तो आपको 2000 रुपये प्रति माह एक्स्ट्रा पे करना होगा। मतलब कि अगर आप फीमेल हैं विद मील अगर आप हॉस्टल लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर पैंतालीस सौ रुपये मतलब कि four thousand five hundred rupees per month आपको पे करने होंगे। और दोस्तों अगर आप बॉयज़ हॉस्टल लेना चाहते हैं, अगर आप पुरुष हैं, पुरुष छात्रावास का जो चार्जेस है वो है तीन हज़ार रुपये, मतलब कि फीमेल हॉस्टल मतलब कि गर्ल्स हॉस्टल से पाँच सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा ज़्यादा पे करना होगा। यहाँ पर आपको हॉस्टल के लिए तीन हज़ार रुपये आपको पे करना होगा अगर आप बॉयज़ हॉस्टल लेना चाहते हैं। और उसके साथ अगर आप मील फैसिलिटी भी लेना चाहते हैं, मतलब कि अगर खाना भी आपको चाहिए अपने हॉस्टल के साथ, तो आपको दो हज़ार एक्स्ट्रा पे करना होगा। टोटल आपको पाँच हज़ार रुपये मतलब कि फाइव थाउजेंड रुपये पर मंथ आपको पे करने होंगे। तो दोस्तों ये रहा हॉस्टल का चार्जेस फीमेल एंड मेल के लिए, दोनों के लिए यहाँ पे मैंने बता दिया है। विद मील भी मैंने बता दिया है और विदाउट मील भी बता दिया है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी चार्जेस डिस्कस करे हैं, आइए कुछ जान लेते हैं। यहाँ पर कंडीशंस हैं, तो वो कंडीशंस क्या हैं वन बाय वन करके आइए जान लेते हैं और आपको मैं समझा भी देता हूँ क्या कुछ कंडीशन है। पहली कंडीशन आपकी यह होगी, शिक्षण सत्र की वार्षिक परीक्षा समाप्त होने के पश्चात दिनांक 16 मई को छात्रावास खाली करना होगा। मतलब कि आपका एकेडमिक ईयर जब भी कंप्लीट होगा, आपके एग्जाम जब भी कंप्लीट होंगे, एक पर्टिकुलर एकेडमिक ईयर कंप्लीट होने के बाद, तो आपको वैसे तो यहाँ पर 16 मई डेट दे रखी है, हो सकता है यहाँ पर डेट आगे पीछे भी हो जाए, तो आपके जब भी पेपर हो जाते हैं आपको हॉस्टल खाली कर देना होगा। दूसरी कंडीशन यह है कि छात्र छात्राओं के लिए संस्था परिसर में ही छात्रावास है, मतलब कि जो बीएमयू bhatkhande music University का जो यहाँ पर कैंपस है उसी के अंदर ये हॉस्टल आपको मिलेगा। छात्र छात्राओं को प्रवेश प्रक्रिया पूरी होने के बाद सत्रारंभ में ही छात्रावास में प्रवेश दिया जाएगा, मतलब कि आपका एडमिशन होने के बाद ही आपको हॉस्टल दिया जाएगा। छात्रावास की सामान्य व्यवस्था व संचालन हेतु वार्डन व आवश्यक कर्मचारी की सेवाएं उपलब्ध है। मतलब कि जैसे कि हर हॉस्टल में होता है, आपका वार्डन रहेगा जो कि हॉस्टल में आपका इंचार्ज रहेगा, हॉस्टल का इंचार्ज रहेगा। थर्ड आपका कंडीशन ये है कि महिला छात्रावास में लगभग 60 स्थान है, मतलब कि 60 सीटें, 60 सीटें आप गर्ल्स हॉस्टल के लिए हैं तथा पुरुष छात्रावास में लगभग 24 स्थान है, मतलब कि 24 लोगों की रहने की जगह बॉयज़ हॉस्टल में है और 60 गर्ल्स के लिए है। दोनों छात्रावास के सामान्य व्यवस्था व संचालन हेतु महिला व पुरुष वार्डन तथा आवश्यक कर्मचारी सेवाएं उपलब्ध हैं। मतलब कि ऊपर वाली ही बात इन्होंने यहाँ पे फिर से बताई है। उपलब्धता के आधार पर ही नए सत्र में रिक्त स्थानों का आवंटन किया जाएगा, मतलब कि अगर सीटें रहेंगी तभी आपको हॉस्टल दिया जाएगा, अदरवाइज आपको हॉस्टल नहीं दिया जाएगा। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि 60 सीट्स गर्ल्स हॉस्टल में है और 24 बॉयज़ हॉस्टल में। अगर वहाँ पर सीटें खाली रहती हैं, कोई जगह खाली रहती है, 60 सीट्स में से अगर कोई भी जगह बचती है तो ही आपको मिलेगा। बॉयज़ में 24 में से अगर कोई आपको जगह बचती है तभी आपको हॉस्टल प्रोवाइड किया जाएगा। और यहाँ पर मैंने चार्जेस आपको बता ही दिए हैं। फोर्थ कंडीशन यहाँ पर यह है कि उपरोक्त किराया एक मुश्त ही जमा करना होगा, मतलब कि यहाँ पर ये जो किराया है पर मंथ का, ये आपको इकट्ठा जमा करना होगा। और उसके बाद दोस्तों पांचवी कंडीशन है कि 18 वर्ष से कम आयु के छात्र छात्राओं को छात्रावास में प्रवेश नहीं दिया जाएगा। मतलब कि अगर आप नाबालिग हैं, 18 वर्ष से कम के उम्र के हैं तो आपको हॉस्टल नहीं दिया जाएगा। छठा कंडीशन यहाँ पर है, मान्यता प्राप्त चिकित्सा एमबीबीएस द्वारा स्वास्थ्य प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने पर ही छात्रावास में प्रवेश दिया जाएगा। मतलब कि अगर आपको हॉस्टल लेना है तो आपके पास मेडिकल सर्टिफिकेट होना चाहिए। और भी यहाँ पर कुछ पॉइंट हैं, आइए वो भी जान लेते हैं। इस आवास के नियंत्रण एवं समस्या निवारण हेतु समिति गठित है। मतलब अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो यहाँ पर एक समिति है, तो वो आपका जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करेगी, हॉस्टल से रिलेटेड हो या फिर उसके फीस से रिलेटेड हो या भी कुछ, कुछ और भी इश्यूज हों तो वो सारी जो प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉर्ट आउट करने के लिए समिति यहाँ पर है। और फिर अगला जो है पॉइंट हमारा, छात्रावास का सत्र शुल्क 11 महीने का देय होगा। मतलब कि आपको 11 महीने का किराया हॉस्टल को देना ही होगा। अगर आप एक एकेडमिक ईयर में एडमिशन लेते हैं, उसके बाद हॉस्टल अगर आप लेते हैं तो आपको 11 महीने का किराया देना होगा। फिर दोस्तों आखिरी पॉइंट क्या है, आइए वो भी जान लेते हैं। अभिमत विश्वविद्यालय एवं छात्रावास परिसर में नशीले पदार्थ का प्रयोग दंडनीय अपराध है।
संबंधित छात्र छात्रा को निष्कासित करने का अधिकार अभिमत विश्वविद्यालय प्रशासन को होगा। दोस्तों, अगर आप यहाँ पर सिगरेट वगैरह पीते हैं, बियर वगैरह पीते हैं, अगर कोई भी नशीला पदार्थ अगर आप पाए गए सेवन करते हुए तो आपको यहाँ पर दंडित किया जाएगा, जिसमें आपको सस्पेंड भी करा जा सकता है और आपको विश्वविद्यालय से बाहर भी निकाला जा सकता है।